दोस्तों, दुनिया में आपने कई ऐसे करिश्मा और चमत्कार देखे होंगे जिसे देखने के बाद आपको भी अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा। इंसान यह सोचकर दंग रह जाता है कि आखिर यह कैसे संभव है। ठीक इसी तरह हम आज अपने इस वीडियो में आपको जिस बाबा के बारे में बताने जा रहे हैं, उनके बारे में जानकर आपको ऐसा ही लगेगा। जिन्होंने 48 सालों से अपने एक हाथ को हवा में उठाए हुए रखा है, एक पल के लिए भी उनका हाथ नीचे नहीं गिरा है। यह बाबा कोई और नहीं, अमर भारती हैं, जिनका नाम शायद कम लोग जानते होंगे। मगर आस्था और शांति के लिए उन्होंने जिस कार्य को किया है, उस वजह से पूरी दुनिया उन्हें धीरे धीरे पहचानने लगी है। अमर भारती बाबा ने पिछले 48 सालों से अपने एक हाथ को हवा में उठाए रखा है और एक पल के लिए भी उनका हाथ नीचे नहीं गिरा है। हम जिस अमर भारती बाबा को एक संन्यासी के रूप में देखते हैं, वह शुरू से सन्यासी नहीं बनना चाहते थे, बल्कि वह तो एक बैंक कर्मचारी थे। फिर आखिर ऐसा क्या हुआ कि उनके मन में एक संन्यासी बनने का ख्याल आया? तो कहानी ये है कि अचानक एक दिन उनका मन आध्यात्मिक की ओर खींचा चला गया। उसके बाद उनके साथ न जाने ऐसा क्या हुआ कि वह अपना घर, अपनी पत्नी और अपने बच्चे को छोड़कर धर्म की राह पर निकल पड़े। इसके बाद उन्होंने यह फैसला लिया कि उनकी ज़िंदगी का जो बाकी बचा वक्त होगा वह भोलेनाथ को समर्पित करेंगे। अब आपके मन में सबसे बड़ा सवाल यह उठ रहा होगा कि आखिर वह अपने हाथ को हवा में उठाए क्यों रहते हैं। तो आपको बता दें कि शिव की भक्ति और संसार की शांति के लिए उन्होंने यह महान कार्य को किया है। खुद वो ये बात बता चुके हैं कि उन्हें यह काम करने के लिए शिव से शक्ति प्राप्त हुई है, जिसके जरिए वह इस दुनिया में शांति स्थापित करना चाहते हैं। आप यह जानकर चौंक जाएंगे कि 1973 से ही बाबा ने अपने हाथ को हवा में उठाकर रखा है। अब यह तो आप सभी जानते हैं कि इस दुनिया में दो तरह के लोग हैं। हर किसी को हर चीज़ रास नहीं आती है। कुछ लोग बाबा के इस कारनामे को चमत्कार बताते हैं और धर्म के नाम से जोड़ते हैं, वहीं कुछ लोगों को लगता है कि यह बेवकूफ़ी है। ऐसी और जानकारी के लिए देखते रहें अच्छा जी डॉट कॉम।